नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह देख रहे हैं, आपके साथ जुड़ गया मैं आपका astrofriend santosh santoshi. शुरुआत एक नए दिन की और आज नहीं कल अभी और आप हमसे MUMBAI मिल सकते हैं, इसके बाद Ahmedabad हम रहेंगे। अगर आप मिलना चाह रहे हैं तो आपको दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप तुरंत करना होगा। मित्रों, हम लगभग इस माह के अंतिम तारीखों पर हैं। सितंबर महीने में 19 से 25 मुलाकात कर सकते हैं आप गया जी में। साथ रहकर अपने पितरों को रिझाने और मनाने के निमित्त प्रयास कर सकते हैं। अगर वो रीझ जाते हैं, मान जाते हैं, जो कि बेहद सहज है, भाई खून तो आप उन्हीं के हैं, तो फिर आप अपने जीवन में उस उन्नति तक पहुंच जाएंगे जिसके लिए कभी आपने स्वप्न देखा होगा। प्रयास तेज करना पड़ेगा, उस प्रयास को आप सफल होता हुआ देखेंगे। तो देर मत करिएगा, 991029185 0 पर तुरंत व्हाट्सएप कर लीजिएगा और लिखिएगा सर्वपितृ अमावस्या 2022 और भेज दीजिएगा दिए गए नंबर पर। आइए अब शुरुआत कर देते हैं आज के ज्योतिष दिशा की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सबसे पहले आज का पंचांग। भाद्रपद माह शुक्ल पक्ष तृतीया तिथि है, दोपहर तीन बजकर बत्तीस मिनट तक, इसके बाद चतुर्थी। आज हरितालिका तीज है। हमारे उत्तर प्रदेश में खास तौर पे माताएं बहनें जो विवाहित स्त्रियां हैं वो अपने पति के दीर्घायुष्य और शुभत्व के निमित्त बहुत कठोर व्रत रखती हैं, निराजला रखती हैं, जल भी नहीं ग्रहण करती। हरितालिका तीज और समस्त माताओं बहनों को, उनकी सूक्ष्म प्रज्ञा को, उनके समर्पण को मैं ब्राह्मण पुत्र संतोष उपाध्याय नमन करता हूँ, बारंबार प्रणाम करता हूँ। अपनी बहनों को हमने देखा है किस तरह से वो तपस्या करती हैं। पुरुष अंतिम सांस तक कभी स्त्री से ऋण मुक्त नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता। अंतिम सांस तक करोड़ों जन्म ले लेगा तो भी नहीं ऋण मुक्त होगा, वह स्त्री का कर्जदार सदा रहेगा। ये अंतिम सत्य है, कोई माने या न माने, हम मानते हैं।
और मानते हैं, इसलिए हम यथासंभव एक पुरुष होते हुए, एक ज्योतिषी होते हुए, एक फिल्म लेखक और निर्देशक और निर्माता होते हुए जितना कर सकते हैं प्रयास करते हैं। बाकी आप लोग का आशीर्वाद रहे। आज हम बताएंगे समस्त माताओं बहनों के लिए, विवाहिताओं के लिए कि आज हरितालिका तीज पर क्या विशेष उपाय करना है, उन्हें प्रयोग करना है। चंद्रमा कन्या में है, नक्षत्र आज हस्त है, योग रहेगा शुभ। तदनुसार दिनांक 30 अगस्त दिन मंगलवार, राहु काल दोपहर 3 से 4:30 और गुलिक काल दोपहर 12 से 1:30। राहु काल में नए और शुभ काम शास्त्र मना करते हैं और गुलिक काल में कहते हैं कि आप कर लीजिए जो भी करना चाहें, हर एक काम आपके बन जाते हैं। मेष से लेकर मीन तक अब आइए जानते हैं आज की दिव्य भविष्यवाणी और माताओं बहनों के लिए राशिगत तरीके से हरितालिका तीज स्पेशल प्रयोग। मेष राशि, आज मेष राशि वालों के लिए प्रत्येक तरह से शिक्षा क्षेत्र में बहुत सकारात्मक फल रहेगा। व्यापार के लिए थोड़ा सा मेहनत बढ़ाना पड़ेगा, बिजनेस की स्थिति को लेकर के सजग रहना पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर में सब कुछ बहुत सुधार के साथ है, प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की समस्या नहीं है। सरकारी क्षेत्र बहुत सकारात्मक फल दिखाएगा, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभत्व बना रहेगा। दाम्पत्य जीवन के लिए अगर देखा जाए तो परिस्थितियां थोड़ी सी प्रतिकूल हो सकती हैं, पति पत्नी के बीच तनाव बढ़ेगा। हरितालिका तीज है, प्रयोग हम बताएंगे। लव लाइफ, यहाँ पर संतुलन बना हुआ है, लव लाइफ में किसी तरह की समस्या नहीं रहेगी और हर तरह से आप संतुलित वे में रहेंगे। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो किडनी, पेट और आंख की समस्या दिखाई देती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि मेष है? आज माताओं बहनों को हरितालिका तीज विशेष प्रयोग ओम नमः शिवाय 11 बार इस मंत्र का जाप करते हुए, अपने पति का ध्यान करते हुए 3 बार अपने ऊपर गुलाब जल छिड़क लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? चंचलता नहीं दिखाना है। शुभ रंग हरा, भाग्य प्रतिशत 58, 58।
वृषभ राशि, पढ़ाई के लिए आज का दिन बहुत अनुकूल है। शिक्षा में सुधार होगा, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार अनुकूल है, बिजनेस में अवसर अच्छे मिलेंगे, व्यापारिक नुकसान की भरपाई होगी। प्राइवेट सेक्टर थोड़ा सा तनाव देगा, जिसको लेकर आपको सजग रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को लेकर के आज आप जितना सुधार लाने के प्रयास करेंगे उतना ही सफलता मिलेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ आपके लिए थोड़ा सा उलझन भरा है, यहाँ पर थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में जुकाम, खांसी की शिकायत, कमर दर्द की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? माताओं बहनों को आज हरितालिका तीज स्पेशल प्रयोग हम बता रहे हैं। अपने सीधे हाथ की हथेली में एक चुटकी पिसी हुई हल्दी रखकर इंडेक्स फिंगर से तीन बार स्पर्श करके अपने पति का नाम उच्चारित करिएगा मानसिक रूप से। क्या नहीं करना है? झूठ नहीं बोलना है। सफेद रंग शुभ है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य। मिथुन राशि, तीस अगस्त मंगलवार। शिक्षा में बैलेंस है आज, पढ़ाई बहुत अच्छी है, व्यापार भी अच्छा चल रहा है, अनुकूलता है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ उलझने परेशान कर रही हैं, प्राइवेट सेक्टर बहुत अनुकूल नहीं है। सरकारी क्षेत्र में सुधार हो रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभ है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, बच्चों का सानिध्य है आज। एक दूसरे के प्रति भाव आज पवित्र रहेगा। लव लाइफ की स्थिति को लेकर के थोड़ा सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है आज माताओं बहनों को हरितालिका तीज स्पेशल? आज तीन पौधों में जल देते हुए, तुलसी में जल देते हुए सात बार मानसिक रूप से अपने पति का ध्यान करिएगा, नाम लेते हुए। क्या नहीं करना है आज? ब्लैक कलर नहीं पहनना है। गुलाबी रंग की शुभता है, पचास प्रतिशत का भाग्य है। कर्क राशि, दिनांक 30 अगस्त। पढ़ाई में आज टॉप करेंगे, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है। व्यापार अच्छा है, अवसर अच्छे मिल रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज भारी पड़ सकता है, थोड़ा सोच समझकर निर्णय लीजिएगा। सरकारी क्षेत्र में सब कुछ बहुत शुभ है, गवर्नमेंट सेक्टर में आगे बढ़ेंगे आप। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठ रहा है, एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन लव लाइफ की स्थिति में थोड़ा सा नुकसान हो सकता है। स्वास्थ्य के मामले में पेट और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कर्क है? आज माताओं बहनों को, कर्क राशि वाली माताओं बहनों को कच्चे दूध में हल्दी मिलाकर एक चम्मच लीजिएगा। भगवान श्री हरि विष्णु और भोलेनाथ का ध्यान करते हुए अपने पति का नाम मानसिक रूप से लेकर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा एक चम्मच। क्या नहीं करना है, आज लंबी यात्रा नहीं करना है। शुभ रंग केसरिया, भाग्य प्रतिशत बहत्तर, सेवेंटी टू। सिंह राशि, पढ़ाई बहुत अनुसार है, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं, परिस्थितियां आपके अनुसार हैं। व्यापार थोड़ा सा आज टफ स्थिति में है, बिजनेस को लेकर के अचानक से कुछ परेशानी बढ़ रही है। प्राइवेट सेक्टर में अनुकूलता रहेगी, चिंताओं से बाहर निकलेंगे, मुश्किलों का हल निकलेगा। सरकारी क्षेत्र कुछ उलझन दे सकता है, गवर्नमेंट सेक्टर वालों को सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट भी करेंगे और ससुराल से रिश्ता मधुर हो जाएगा। लव लाइफ के लिए अगर देखा जाए तो परिस्थिति थोड़ा सा टफ है। आज एक दूसरे के प्रति थोड़ा विकार आएगा, दुराव आएगा। स्वास्थ्य के मामले में आंख और कमर दर्द की शिकायत रहेगी। क्या प्रयोग करना है अगर आपकी राशि सिंह है? सिंह राशि वालों को किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु देना शुभ होगा। और माताएं बहनें आज विशेष क्या करें, हरितालिका तीज स्पेशल एक दूरवा ले लीजिए, हल्का सा उसको छू दीजिएगा हल्दी से, सर से वार कर तीन बार कहीं बाहर फेंकिएगा। क्या नहीं करना है, झूठ नहीं बोलना है। आज सिंह राशि वालों के लिए स्लेटी रंग शुभ है, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कन्या राशि, पढ़ाई के लिए अवसर अच्छे हैं, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है। व्यापार शुभ है, अवसर अच्छे मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर में मुश्किलों का हल निकलेगा। सरकारी क्षेत्र कुछ उलझन दे रहा है, सोच समझकर फैसला लेना होगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन जुकाम खांसी की शिकायत दे सकता है। क्या उपाय करना चाहिए? माताओं बहनों को हरितालिका तीज स्पेशल है। इंडेक्स फिंगर में हल्दी और शहद लगाइए और नाभि स्पर्श करके सात बार अपने पति का नाम मानसिक रूप से ले लीजिएगा। क्या नहीं करना है, आज चंचलता नहीं दिखानी है। भूरा रंग शुभ है, उनहत्तर प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तुला राशि, पढ़ाई तो अच्छी कर ही रहे हैं आप, शिक्षा में कोई दोष नहीं है, विकार नहीं है, <clears throat> सब अच्छा चल रहा है। व्यापार अनुकूल है, बिजनेस में अवसर अच्छे मिलेंगे, परेशानियों का हल निकलेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नया परिचय कराएगा जिसका आपको इंतजार है। सरकारी क्षेत्र शुभ स्थिति में है, गवर्नमेंट सेक्टर में लाभ होता जाएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति को लेकर के आप जितना सजग रहेंगे उतना ही अच्छा है। स्वास्थ्य के मामले में तुला वालों को आज माइग्रेन, हार्ट और किडनी की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि तुला है?
आज तुला राशि वालों को किसी जरूरतमंद को मौसमी फल दे दीजिए। और माताएं बहनें क्या करें, आज अपना कोई पुराना वस्त्र दान करते हुए तीन बार अपने पति का नाम मन में ले लीजिएगा। क्या नहीं करना है, आज बड़बोलापन नहीं दिखाना है। काले रंग की शुभता है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि, समय बहुत अनुकूल है, पढ़ाई अच्छी चल रही है, सुधार होता जाएगा। व्यापार अनुकूल है, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आप पर थोड़ा सा भारी पड़ेगा, अचानक से कुछ दिक्कतें बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र वालों को आज थोड़ा सतर्क रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल आज बैठा लेंगे। लव लाइफ आपके लिए भारी पड़ेगा, सोच समझकर फैसला लीजिए। स्वास्थ्य के मामले में आज बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना है अगर आपकी राशि वृश्चिक है? आज माताओं बहनों को किसी जरूरतमंद को, हरितालिका तीज स्पेशल है, कांच की चूड़ी का दान करते हुए तीन बार अपने पति का नाम मानसिक रूप से लेना है। क्या नहीं करना है? किसी बड़े को जवाब नहीं देना है। शुभ रंग बादामी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन, फिफ्टी सेवन। धनुराशि, पढ़ाई के लिए आज शुभ अवसर की प्राप्ति होगी। शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। व्यापार अनुकूल चलेगा, बिजनेस में अवसर बड़े मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छा कुछ करने की चाहत पूरी करेगा। सरकारी क्षेत्र में सुधार होगा, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता मिलती जाएगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल बैठा ले जाएंगे। लव लाइफ में आज कुछ बोझ आ सकता है, यहाँ पर आपको सुधार लाने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो बैक की प्रॉब्लम, सोल्जर्स में पेन और आंख की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना है धनु राशि वालों को? आज मां दुर्गा को प्रणाम करते हुए ओम दुम दुर्गायै नमः सात बार पहले इस मंत्र का जाप करें। फिर माताएं बहनें हरितालिका तीज स्पेशल चावल हल्दी से रंग कर भगवान गणेश को अर्पित करते हुए सात बार अपने पति का नाम लें। क्या नहीं करना है? आज लंबी यात्रा नहीं करनी है। नीला रंग शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। बात कर लेते हैं मकर राशि की दिनांक 30 अगस्त मंगलवार। पढ़ाई में आज कम मन लगेगा, कुछ पुरानी बातें परेशान करेंगी। व्यापार अच्छा चलेगा, अवसर बड़े दे देगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता दिखा रहा है, मानसिक शांति देगा। सरकारी क्षेत्र में सुधार होगा, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए बड़े रास्ते खोलेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल बैठेगा। लव लाइफ में आपके लिए उलझन बढ़ रही है, सोच समझकर फैसला लीजिए। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। माताओं बहनों को आज क्या उपाय करना है? हरितालिका तीज स्पेशल सात बार हल्दी से अपने मस्तक को तिलक करते हुए और फिर उसी दौरान पति का नाम मन में लेता है, लेना है। क्या नहीं करना है? आज ब्लैक कलर नहीं पहनना है। पीले रंग की शुभता है, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कुंभ राशि, पढ़ाई हो जाएगी, शिक्षा में सुधार होगा, व्यापार अच्छा चलेगा, किसी तरह की चिंता नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़ा करेंगे आप। सरकारी क्षेत्र आपके लिए आज नए रास्ते खोलेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच बहुत अच्छा तालमेल रहेगा। लव लाइफ की स्थिति को लेकर बहुत अटेंटिव रहने की आवश्यकता है। बाहरी तत्वों का हस्तक्षेप बढ़ रहा है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन आंखों की तकलीफ दे रहा है। क्या प्रयोग करना चाहिए आज? एक लाल धागा पतिदेव को बांधते हुए और दूर है तो उनकी फोटो को लपेटते हुए तीन बार उनका नाम मन में लेना है। क्या नहीं करना है आज? अपने राज बताने नहीं है। लाल रंग शुभ है, सड़सठ प्रतिशत का भाग्य है। अंतिम राशि मीन, पढ़ाई अच्छी चल रही है, शिक्षा में सुधार है, व्यापार अच्छा है, अनुसार आपके आगे बढ़ेगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए कुछ तनाव बढ़ सकता है, सोच समझकर फैसला लेना होगा। सरकारी क्षेत्र बहुत अच्छा है, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता बनी है। दाम्पत्य जीवन क्या पूछना है। और लव लाइफ यहाँ पर थोड़ा सा रुकावट था, शाम होते होते ठीक हो जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में जुकाम, डाइजेशन और किडनी की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना है अगर आपकी राशि मीन है? आज माताओं बहनों को हरितालिका तीज स्पेशल प्रयोग में एक सफेद रुमाल में हल्दी से अपने पति का नाम लिखकर अपने पास रखना है। क्या नहीं करना है? झूठ नहीं बोलना है। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत छाछठ, सिक्सटी सिक्स। तो माताओं बहनों को आज उनके AstroFriend की तरफ से बहुत प्यारा सा प्रयोग मिल गया है। हरितालिका तीज की एक बार पुनः आप सबको बहुत सारी हार्दिक शुभकामनाएं। परमपिता परमेश्वर आपकी जोड़ी को हमेशा अमर करे, आप सदा सुहागन रहें, आपके जीवन में कभी किसी तरह की कमी ना आए। आपके इस AstroFriend की तरफ से ये परमपिता परमेश्वर से, श्री हरि विष्णु से, महादेव से, देवाधिदेव से बारंबार प्रार्थना है। वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि ये प्रयोग हर बहन बेटी के पास पहुंचना चाहिए। क्या जाता है शेयर करने में? कुछ भी नहीं। फिर भी देखेंगे पचास हजार, शेयर करते हैं दो सौ, चार सौ, पाँच सौ, बस। क्या जाता है, कर दिया करिए, सीख लीजिए शेयर करना। मेष से लेकर मीन तक अब जानते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष राशि, यह अक्षर वृषभ व, माफ कीजिएगा वृषभ प, मिथुन न अक्षर कर्कल्ला सिंह, य अक्षर कन्या भ, तुला झ अक्षर वृश्चिक ह, धनु ब अक्षर मकर या कुंभ स अक्षर मीन ज।
आज की सक्सेस की तीन काले चने तीन बार सर से उल्टा वार कर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। 30 अगस्त को जिसका जन्मदिन है, हमारी तरफ से शुभकामनाएं। पहले तो दो लोगों को भोजन करा के तीन बरगद के पौधे पब्लिक प्लेस पे लगा दीजिएगा। और जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, बारह महिलाओं को खाना खिलाकर, जी हाँ, दो पीपल के पौधे कहीं लगा दें। काम पूरा है तो Ahmedabad और उसके बाद चंडीगढ़, पाँच और छः तारीख को हम चंडीगढ़ में हैं। समय ले लीजिएगा, हम आपका इंतजार करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।